Hello everyone, welcome back to my channel Star tarot guide double one double one. I hope आप सब बहुत अच्छे हो। ठीक है, सो गणेश चतुर्थी का बहुत बहुत शुभकामनाएँ आप सबको। आई होप कि आप लोग बहुत ज़्यादा अच्छे हो। मेरे जो चैनल है Star tarot guide double one double one, वहाँ पर मैंने गणेश चतुर्थी स्पेशल और एक रीडिंग डाली है, तो आप लोग उसे ज़रूर चेकआउट करना। कमेंट सेक्शन में मैं लिंक दे दूंगी, ठीक है। वहाँ पर मैंने बहुत ही इंपॉर्टेंट एक रीडिंग किया है जो आप लोगों के लिए रेजोनेट हो भी सकता है फुल्ली, ठीक है, तो आप लोग ज़रूर देखना उसे। चलिए आज का रीडिंग शुरू करते हैं। ये पर्सन अकेले में आपको लेकर क्या सोचते हैं, रात को अकेले में, ठीक है, रात को अकेले में क्या सोचते हैं, फीलिंग्स वगैरह हम लोग यहाँ से चेक करेंगे। ये पर्सन के साथ आपका रिश्ता ठीक होगा कि नहीं, कब तक होगा रियूनियन, यहाँ से चेक करेंगे, ठीक है, कब तक होगा और ये पर्सन आपसे क्या कहना चाहते हैं वो यहाँ से चेक करेंगे, जो अभी फिलहाल के लिए तो नहीं कह पा रहे, ठीक है। चलिए कैंडल को मैं जला लेती हूँ गाइस। ओके, कैंडल को मैंने जला लिया है गाइस। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड करे मेरे व्यूअर्स के जो पार्टनर है, रात को अकेले में उनको लेकर क्या सोचते हैं, क्या कोई सोच है, दिल दिमाग में क्या चलता है पर्सन का। काफ़ी पर्सन जो है ना, ओके, देखो इनके लाइफ में कोई ना कोई ऑब्स्ट्रकल्स रह सकता है, ठीक है। पर्सन का शायद आ, अपना जो कैरियर है ना, फाइनेंशियल कंडीशन कुछ ठीक नहीं चल रहा, ऐसा हो सकता है। फैमिली, थर्ड पार्टी जो इन्होंने खुद क्रिएट किया था उनके साथ जो भी सिचुएशन में है ये खुश नहीं है, चाहते हैं कि कोई चेंज हो, कोई मिरेकल हो, इनके लाइफ में सारा सब कुछ बदल जाए। ये कोई ऐसा इंसान है बहुत दूर तक जाना चाहते हैं, ये चाहते हैं कि पांच लोग इनको जाने पहचाने, इनको देखते ही दूर से पहचान जाए, कोई ऑथोरिटी फिगर, कोई सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर, कोई जाने पहचाने से इंसान ये मुझे लग रहे हैं, ठीक है, फेमस इंसान हो सकते हैं आपके पार्टनर जो भी है। तो ये पर्सन चाहते हैं कि इनके लाइफ में ऐसा कुछ हो जिसके कारण इन्हें ना अपनी गई हुई खुशियाँ फिर से लौट के मिले। पर ये पर्सन के लाइफ में इन्होंने इतना ज़्यादा कर्मा फेस कर रहे हैं ना, इन्होंने आपके साथ इतना बुरा किया है, चीट किया है, इनके खुद के भी कर्मा हो सकते हैं, जिसके कारण लाइफ में इनकी इतनी तरक्की तो नहीं हो रही है, ठीक है। ये चाहते हैं एकदम आसमान को छू लेना, बहुत दूर तक जाना, बहुत अच्छी तरीके से शान से, है ना, ऐसा होता है ना कि सीना औदा चौड़ा करके घूमना, बहुत औदा रहना कि हाँ भाई मैं हूँ, मैं जा रहा हूँ। तो ये पर्सन चाहते हैं हमेशा लाइमलाइट पे रहना, पांच लोग इनको जाने पहचाने, पांच लोग इनको अटेंशन दे, अटेंशन सीकर हो सकता है पर्सन, ठीक है। तो ऐसा इनके साथ हो, पर ऐसा कुछ हो नहीं रहा है डेफिनेटली। ये काफ़ी इस चीज़ के लिए ना परेशान है।
काफ़ी ज़्यादा परेशान रहते हैं। आपको लेकर सोचते हैं तो पर्सन को ऐसा लगता है कि इन्होंने इनके साथ आपका काफ़ी दूरियाँ बढ़ गई है you know आप ना ऐसे सिचुएशन में हो जहाँ पे आपने काफ़ी ज़्यादा ठोकरे खाए हैं, ठीक है? बहुत ठोकरे खाए हैं, बहुत टेकन फॉर ग्रांटेड लिया है इस पर्सन ने आपके दिन दिन को, रात को जैसे एकदम तबाह करके रख दिया है। काफ़ी चीटिंग काफ़ी हर जगह से आपको पता चलना कि ये पर्सन आपके साथ क्या कर रहे, नहीं कर रहे, काफ़ी दुख मिलना। तो ये सब कुछ ओवरकम करके ना आज आप बहुत स्ट्रांग बने हो। आज आप इस पर्सन की तरफ़ और नहीं देख रहे हो। नहीं चाहिए मुझे, ऐसे रिश्ता नहीं चाहिए, प्लीज़ रहने दे। ऐसा एक आपको काफ़ी पावर में देखते हैं पर्सन, आपको स्टॉक करते हैं आपका, आप जब बहुत ज़्यादा इन्हें याद आते हो ना, आपका फ़ोटोज़ वगैरह देखते हैं अकेले में छुप छुप के, कहीं ना कहीं से तो पर्सन डेफिनेटली आपको स्टॉक करते हैं। यहाँ पर स्टॉकिंग एनर्जी स्ट्रांगली मुझे लग रहा है और ये पर्सन ना चाहते हैं कि आपको एक मैसेज कर देना, कॉल कर देना, तभी नहीं याद आता है कि किस तरीके से आप लोग बिछड़ गए थे, किस तरीके से पर्सन ने आपको चीट किया था, गोश्त किया था, किस तरीके से वो कड़वी बातें आपको बोली गई थी। तो इस टाइप का एनर्जी पर्सन का आ जाता है और ये ना अपने पैर को जैसे पीछे की तरफ़ कर लेते हैं कि नहीं भाई मुझे नहीं चाहिए, मुझे नहीं जाना चाहिए, ऐसा, ठीक है। अभी फ़िलहाल के लिए ये तो सही वक्त नहीं है, इन्हें बिल्कुल ऐसा लगता है, ठीक है। ये कभी-कभी बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक हो जाते हैं कि चलो मेरे साथ इनका रिश्ता है, हम दोनों का रिश्ता कोई नहीं टूट सकता, हमारे बीच में कोई थर्ड पार्टी नहीं आ सकती। और जब ये वास्तविक वा, वास्तव को देखता है ना, वास्तविकता को देखता है, तो इन्हें लगता है कि नहीं, बहुत देर हो चुकी है, आप अपने लाइफ में ना किसी और को मौका दे रहे हो, किसी और के साथ खुश हो। तो इनके ना सीने में जो एक बोझ, इसको लेके ये घूम रहा है, स्लीपलेस नाइट हो सकता है पर्सन का। इन्हें लगता है थर्ड पार्टी सिचुएशन हो चाहे कोई भी सिचुएशन हो, ये आपको लेकर बहुत सोचते हैं, बहुत सोच है, इतना मैनिफेस्ट करते हैं पर्सन, आपको मैनिफेस्ट करते हैं, चाहते हैं कि इनके लाइफ में कुछ हो जाए ऐसा कि आप इनके लाइफ में आ जाओ, आपसे दूर नहीं रहना चाहते पर्सन, ठीक है। काफ़ी आपको याद करते, मिस करते हैं, आप लोगों की जो कनेक्शन है ना उसको लेकर पर्सन सोचते हैं। आप इनके दिमाग में हबी हो, जब भी ये पर्सन सुबह उठते हैं ना, पहला सोच इन्हें आपकी आती है। माइंड में ना लोड होना बोलते हैं ना, आप वैसे हो इनके। इतना भी पर्सन अनक्लैरिफाइड हो, जितना भी पर्सन अनस्टेबल हो, पर आपको लेकर सोचना ये पर्सन कभी छोड़े नहीं है। इनको यूनिवर्स की तरफ से बहुत ज़्यादा मुझे ऐसा लगता है कि मून की एनर्जी है। देखो यहाँ पर मून की एनर्जी है, यूनिवर्स की तरफ से काफ़ी साइन मिलता है, पर पर्सन उसको उनको समझ नहीं पाता है, बहुत ज़्यादा ताजुब रह जाता है कि आपको, आप इन्हें इतना याद क्यों आ रहे हो, इतना जन तो आए गए, पर आपको ये पर्सन क्यों भूल नहीं पा रहे, ठीक है। इसको लेकर पर्सन काफ़ी शिकायतें करती है यूनिवर्स के पास, गॉड के पास कि क्यों गॉड आपने मुझे उन्हें इतना लेट से दिया, या फिर मैं क्यों उनके तरफ जा नहीं पा रहा हूँ, इतना डर, इतना ऑब्स्टिकल्स, इतना चैलेंजेस क्यों फेस करना पड़ रहा है, ठीक है। कुछ इस टाइप की एनर्जी आपके पार्टनर की है। रात को अकेले में पर्सन ऐसा ही सोचते हैं।
अपने शैडो साइड पे काम कर रहे, काफ़ी इमोशनल है ये पर्सन। जब भी इमोशनल होते हैं ना, ये पर्सन सोचते हैं आपको हक कर ले, आपको किस कर ले। आपके सीने में अगर ये सर रख सके ना तो इन्हें लगेगा कि सबसे ज़्यादा खुशी इनको इन्हीं से मिलेगी। ऐसा खुशी, ऐसा हीलिंग शायद इस पर्सन को कोई नहीं दे सकता। इनको लगता है इन्होंने तो आपको इतना दुख दिया, छोड़ दिया बीच रास्ते पे, कितना दुख मिला है आपको, फिर भी आप इतना शाइन कैसे कर रहे हो? आप काफ़ी रेबलिश एनर्जी हो गए हो, कंफर्ट जोन से निकल के अपने लाइफ के लिए कुछ कर रहे हो, ठीक है। आपका ये पावर देख के ना पर्सन ज़रा सा ताज्जुब है, उन्हें अंदाज़ा नहीं था कि आप ऐसा कर लोगे अपने लाइफ में, आगे बढ़ जाओगे। You know आप काफ़ी खुद पे बैलेंस करने के लिए सोचे हो, कुछ जॉब वगैरह कर रहे हो, आप काफ़ी जिम विम वगैरह जा रहे हो, ठीक है, ब्रेड वगैरह आप आप आ, मतलब उगा रहे हो, ब्रेड वगैरह आप रख रहे हो, कोई आ, मतलब फीमेल हो तो व्यूअर्स, ठीक है, आपको देखकर काफ़ी अट्रैक्टेड है, काफ़ी सेक्सुअली अट्रैक्टेड पर्सन हो सकते हैं आपको देखकर। रात को अकेले पर्सन आपको लेकर जब फैंटेसाइज करते हैं ना, ये काफ़ी ज़्यादा खुद को एक्साइटेड महसूस करते हैं, काफ़ी फील करते हैं उस चीज़ को कि हाँ आप इनके ज़िंदगी में आ जाओगे तो ये पर्सन डेफिनेटली आपके साथ वो सारा सब कुछ सेक्सुअलिटी क्रिएट करेंगे जो इनका बॉडी, इनका माइंड आपसे चाहते हैं। आपके प्रति पर्सन सेक्सुअली अट्रैक्टेड तो हो सकते हैं। आप लोगों में हो सकता है पहले ऐसा रिश्ता बना है। ये पर्सन आपको नेकेड देखना चाहते हैं गाइस, आपके साथ एक लाउडली ब्रीदिंग करना चाहते हैं, आपके साथ बहुत देर टाइम तक आपको ना, मतलब बहुत ही एक होता है ना कि बॉडी को सेटिस्फेक्शन देना, वो करना चाहते हैं। उसके बाद ये कोई रिलेशनशिप पेनिट्रेशन कर सकते हैं, जिसके कारण आप भी उसको मना नहीं कर पाओगे, आप भी उनको दूर नहीं धकेल पाओगे, आपको भी लगेगा कि नहीं ये पर्सन मेरे पास आ जाए, मेरे बॉडी को भी फिजिकल नीड है बोल के, ठीक है, ऐसा आपको लगेगा। डेफिनेटली आने वाले दिनों में वो प्यार, वो रोमांस आप लोगों में क्रिएट होता हुआ नज़र आ रहे हैं मुझे। पर्सन आपके लाइफ में आ सकते हैं, two months, four months, one year तक पर्सन आपके लाइफ में आ सकते हैं, सिक्स मंथ्स भी हो सकते हैं, काफ़ी इमोशनल है, ठीक है। ये पर्सन भगवान से, गॉड से बहुत ज़्यादा प्रेयर करते हैं आप लोगों का रिश्ते को ठीक करने के लिए, आपसे इनका एक कंक्लूजन हो जाए इसके लिए बहुत कोशिश करते हैं पर्सन। ये चाहते हैं कि आपके साथ इनका रिलेशनशिप हो। इनको देख के ना आपको पता नहीं चलेगा। आप अगर इनको मैसेज करोगे तो शायद आपको ब्लॉक कर दे, पीछे हट जाए, ठीक है, क्योंकि खुद ही अनस्टेबल है, खुद ही अभी सॉलिड डिसीजन मेकिंग नहीं कर पाए हैं, पर धीरे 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 ये ब्लॉकेजेस भी हटने वाला है। और ये पर्सन जब भी आपके साथ इनका बातचीत होगा ना, आप इनको खुद आने दो, ठीक है। इन्हें इन्हें खुद और प्यार महसूस करने की ज़रूरत है और हील होने की ज़रूरत है। जो ट्रांसफॉर्मेशन इनकी ज़िंदगी में आ रहे हैं ना, मुझे ऐसा लगता है कि ये पर्सन उससे काफ़ी ज़्यादा हील हो रहा है।
इन्हें काफ़ी लग रहा है कि लाइफ इनके लिए बहुत ज़्यादा बोझ बन गई है, अंधेरा सी छा गई है। आपके साथ इन्होंने जो गलत किया है ना, उस चीज़ का अंदाज़ा पर्सन अभी फ़िलहाल के लिए तो लगा पाते हैं कि उन्हें ऐसा आपके साथ नहीं करना चाहिए था, ठीक है। सो डेफिनेटली मुझे लग रहा है कि ये पर्सन आपके लाइफ में आएँगे two months, four months, six months में ज़्यादा लग रहा है, टू वीक्स भी हो सकता है, छः दिन के अंदर अंदर भी आ सकते हैं, ठीक है। इतना ज़्यादा ये पर्सन इमोशनल होते हैं, रात को जब भी सोचते हैं, स्टॉक करते हैं, देखते हैं आपके फ़ोटोज़ वगैरह, तस्वीर वगैरह आपके देखते हैं, लगता है कि आप अपने लाइफ में खुश हो, आगे बढ़ चुके हो, क्यों ही रुकोगे इनके लिए, क्या ही किया है इन्होंने आपके लिए। पर डेफिनेटली पर्सन काफ़ी इमोशनल है। आज के दिन जब बैठ के मैं ये रीडिंग पढ़ रही हूँ ना, मुझे ऐसा लगता है पर्सन रात को ही क्यों, पूरा दिन आपके माइंड, इन, इनके माइंड में ना आप हबी रहते हो डेफिनेटली। ये पर्सन ना बहुत ज़्यादा सोचते हैं, बहुत ज़्यादा सोचते हैं आपको लेकर, काफ़ी फैंटेसाइज करते हैं। आप लोग जो जगह पर मिलने जाते थे ना, पर्सन डेफिनेटली वो जगह को मिस करते हैं, ऐसा हो सकता है। आपको कहीं मिलने बुला सकते हैं, वीडियो कॉल अगर होता था तो वो मिस करते हैं, देर रात तक फ़ोन में लगे रहते थे दोनों तो वो मिस करते हैं। रिश्ते की कड़वाहट जो हुई है ना, वो एक अलग चीज़ है, पर ये पर्सन आपसे जो रियूनियन करना चाहते हैं ना, उनका जो एनर्जी है वो काफ़ी अलग है। तो ये पर्सन को आप पास्ट की एनर्जी से जज ना करें। यहाँ पर दोनों इंसान एक दूसरे को किस करता हुआ नज़र आ रहे हैं मुझे, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है दोनों इंसान इंटीमेट होता हुआ नज़र आ रहे हैं। ओके, दोनों इंसान एक दूसरे से सेक्स करता हुआ नज़र आ रहे, एक दूसरे के साथ ये दोनों बॉडी मिलता हुआ नज़र आ रहे, दोनों के बॉडी को सेटिस्फाइड करता हुआ नज़र आ रहे। किसी के ब्रीड है आपके पार्टनर की तो वो आपके आ, मतलब गालों पे ये पर्सन टच करवाना, करवा के आपको और शायद हैप्पी फील करवाना और शायद सेटिस्फाइड फील करवाना चाहते हैं। आपके हाथों को ऐसे पकड़ना चाहते हैं, जकड़ना चाहते हैं, ठीक है। आपके हर वो पार्ट देखना चाहते हैं, हर वो पार्ट में ये पर्सन टच करना चाहते हैं जिसको वो हमेशा से टच करना चाहे हैं, फैंटेसाइज करते हैं, जब भी करते हैं तो ये सब कुछ इनके दिमाग में आ ही जाता है। वो अट्रैक्शन, वो फायरी एनर्जी, वो प्यार, वो स्पार्क ये पर्सन किसी और के लिए फील नहीं करता जो आपको लेकर फील करते हैं, ठीक है। डेफिनेटली डी हो सकता है, ठीक है। ये पर्सन का जो इनिशियल है ना, डी हो सकता है, टी हो सकता है, सी हो सकता है, सिंह राशि हो सकता है, मेष राशि हो सकता है। फायरी एनर्जी मुझे यहाँ पर लग रहा है, ठीक है, ज़्यादा आपके पार्टनर की तरफ से।
आपके, आपका हो सकता है, आप काफ़ी अट्रैक्टिव पर्सनालिटी हो सकते हो। सारे साइन वालों के लिए है, पर इस साइन मुझे कुछ ज़्यादा लगे। Twenty seven, twenty three, twenty, eleven, fifteen, इस सितंबर में किसी का बर्थ डेट हो सकता है, ठीक है। ये सब मुझे लगा। फाइव, नंबर फाइव आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, नंबर टू आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। आपको अपनी फीलिंग्स को संभालने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आप इतना उतावले मत हो कि कब आएगा ये पर्सन, कब मिलेगी जस्टिस। आपको लेट गो करना है और अपने लाइफ में आगे बढ़ जाना है, ठीक है। इस पर्सन को वक्त दो, टाइम दो। आपको काफ़ी ज़्यादा बैलेंस एनर्जी में, पावर एनर्जी में पर्सन देखते हैं, पावर में देखते हैं आपको। रात को ये सब के बारे में सोच सोच के और भी परेशान होते हैं पर्सन, और भी परेशान होते हैं। इनके इमोशन जैसे पानी की तरह बह रहे हैं, ठीक है। कुछ गिफ्ट कर सकता है आने वाले दिनों में पर्सन आपको। ओके, सो चलो कैंडल की पूरी एनर्जी मैंने ले लिया है, ठीक है। अब यहाँ से देखेंगे। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड करें मेरे व्यूअर्स के जो पार्टनर है उनके साथ क्या उनका रिश्ता ठीक होगा? रात को अकेले में पर्सन क्या सोचते, कोई डिसीजन मेकिंग करते हैं, क्या है? रिलीज योर एक्स, ठीक है। The time is come to clear your energy. तो देखो मुझे ऐसा लगता है यहाँ पर एक्स पास्ट को बोला जा रहा है कि आपके पास्ट की जो एनर्जी है, ठीक है, उसको आप रिलीज कर दो। अगर आपके पार्टनर को भी यही यूनिवर्स की तरफ से आ, आ, साइंस वगैरह दिया जाता है कि आप इसको रिलीज करो तभी आप आगे बढ़ पाओगे। उस कड़वाहट को लेकर बैठे रहे तो कभी भी रिश्ता ठीक नहीं होगा। कहाँ से शुरू करोगे? और देखते हैं लव योर सेल्फ फर्स्ट। तो मैंने क्या कहा, आपको लेट गो कर देना है और सेल्फ रिस्पेक्ट, आपका कहाँ पर सेल्फ रिस्पेक्ट है। आपको अगर लग रहा है कि ये रिश्ते में खाली मैंने ही दिया है तो आप रुक जाओ, ठीक है। ऐसे जल्दबाजी नहीं है। आपका इंट्यूशन अगर बोले तो आप इसमें आगे बढ़ना, नहीं तो इनको यहीं रहने देना। पर डेफिनेटली पर्सन सारा सब कुछ रिलीज करना चाहते हैं, न्यू बिगिनिंग आपके साथ डेफिनेटली करना चाहते हैं। ये पर्सन को आपको देख के ऐसा लगता है आप काफ़ी बदल गए हो, सेल्फ लव कर, कर रहे हो, आपके पास आप काफ़ी सुंदर हो गए हो, स्मार्ट हैंडसम हो गए हो, प्रिटी हो गए हो, अपने दुनिया को लेकर ना आप मगन हो, लाइफ में कुछ कर रहे हो ताकि और पांच लोग आपको पसंद करें, ठीक है। Pay attention to your red flag. तो आपके ज़िंदगी में जितना भी very soon bottom of the deck से, ओके, तो जितना भी आपकी ज़िंदगी में ऑब्स्टिकल्स आए हैं, जितना भी चैलेंजेस आए हैं, जितना भी दुखी आप हुए हो, ठीक है, उस पर आपने काफ़ी ज़्यादा अटेंशन दिया है। द साइन आर कंटिन्यूइंग यू. तो <coughs> तो मुझे यहाँ पर ऐसा लगता है कि आपने काफ़ी ज़्यादा उन पे ध्यान दिया है, नज़र दिया है, उस चीज़ को आप पार करके आए हो, ठीक है। आपने ऐसा नहीं कि नज़रअंदाज करके अंधे बन के आप रह गए। बहुत बार आपने गलती किया है पर उस गलती से आपको सीखे हो। पर्सन डेफिनेटली बहुत, मैंने क्या कहा, ये पर्सन अनस्टेबल है तो डिसाइड करेंगे, clearly decide what you want to that it comes to you now very soon. तो आपको नेगेटिव नहीं बनना है, पॉजिटिवली सोचिए, जैसा सोचेंगे वैसा होगा, ठीक है, वैसा मैनिफेस्ट होगा। आप काफ़ी गुड मैनिफेस्टर हो सकते हो। आप जो सोचते हो कुछ दिन बाद, कुछ टाइम बाद वही पर्सन, वही गाना, वही सब कुछ आपको देखने को मिलता है। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना। इसका मतलब ये आपका वाइटल टाइम है, आपको सोच समझ के कुछ सोचना चाहिए, कोई डिसीजन ले लेना चाहिए, ठीक है। जो सोचोगे वही मैनिफेस्ट होगा। तो पॉजिटिव सोचो कि पर्सन के साथ मेरा रियूनियन हो जाएगा, ठीक है, पॉजिटिव सोचो। ये पर्सन भी पॉजिटिविटी की तरफ बढ़ने की कोशिश कर रहे ताकि इनको ना ऑप्टिमिस्टिक होने की कोशिश कर रहे हैं। ये पर्सन डिसाइड कर चुके हैं इन्हें आपकी तरफ आना है, ठीक है, डेफिनेटली एक्शन लेना है, इन्हीं को आपके लिए एक्शन लेना है। मूड फ्रैक्चर्ड की वजह से पर्सन रुका हुआ है, पर डेफिनेटली शॉर्ट टाइम एनर्जी है, आने वाले दिनों में पर्सन आपके लाइफ में आ सकते हैं, ठीक है। नंबर सेवन भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड करें, प्लीज़ यूनिवर्स गाइड करें, प्लीज़ यूनिवर्स गाइड करें। मेरे व्यूअर्स को पार्टनर उनको लेकर क्या कहना चाहते हैं, क्या हुआ है उनके लाइफ में। लोनली, तो पर्सन काफ़ी ज़्यादा फिलहाल के लिए तो लोनली है, काफ़ी ज़्यादा मुझे ऐसा लगता है पर्सन, ये पर्सन ना काफ़ी ज़्यादा लोनली है, काफ़ी ज़्यादा ये पर्सन अकेलापन सा महसूस करता है। भीड़ों में अकेला पर्सन, दुखी पर्सन होता है ना, वैसा मुझे लग रहा है। डिप्रेशन, तो पर्सन के अंदर काफ़ी ज़्यादा चिंताएं हैं, काफ़ी डिप्रेस्ड है ये पर्सन की। काफ़ी मैंने कहा ना आप लोगों के रिश्ते जब बिछड़ गए थे तो उसको लेकर काफ़ी सोचते हैं, चीट तो किया है, गोश्त तो किया है, भाग तो गए हैं, इसको लेकर सोचते हैं, ठीक है। रात को अकेले में पर्सन और भी ज़्यादा सोचते हैं। देखो पास्ट लाइफ कनेक्शन हो सकता है जिसके कारण पर्सन काफ़ी ज़्यादा आपको मिस करते हैं, डिसाइड करते हैं। You know आप पिक्चर वगैरह देख सकते हो किस तरीके से रोमांस कर रहे हैं। तो वेरी सून आने वाले दिनों में पर्सन आपके साथ कोई रोमांटिक चीज़ें क्रिएट करने वाले हैं। I am afraid to contact you. तो जो भी सिचुएशन हो रखी है ना, इसके लिए पर्सन काफ़ी ज़्यादा भयभीत है, ठीक है। ये इनमें फेयर है, डाउट है कि आना चाहिए कि नहीं। तो ये क्लियर हो जाए एक बार तो पर्सन डेफिनेटली कोई ना कोई एक्शन लेंगे, पर टाइम लगेगा, वक्त लगेगा, धीरज रखो, let go कर दो। आप भी याद रखो इनको, पर इतना डे बाय डे आपको वेट नहीं करना है। पर्सन डेफिनेटली बहुत फैंटेसाइज करते हैं आपको लेकर। जब भी ये हद से बढ़ जाएगा ना, पर्सन डेफिनेटली कभी ना कभी कोई ना कोई तो मैसेज वगैरह आपको कर देंगे, ठीक है। दो घंटे छः घंटे में भी आ सकता है मेरा कलर्स वे में इनकी तरफ से कॉल मैसेजेस। तो ये है कुछ मैसेजेस जो मैंने पिकअप करने की कोशिश की। I hope आपको पसंद आए, रेजोनेट हुई है। Don't forget to subscribe my channel. मेरा मेन चैनल जो है Star tarot double one double one, वो कमेंट सेक्शन में लिंक दे दूंगी, ज़रूर देखना। फेसबुक में Star tarot double one double one same name पे है। रील्स वगैरह वहाँ पर मैं डालती हूँ, आप लोग ज़रूर चेक करना।
बड़ा वीडियोस भी मैं डालती हूँ वहाँ पर, ठीक है? तो वो भी चेक कर सकते हो आप लोग। तो रेगुलर अपडेट्स के लिए तब तक के लिए इतना ही। मैं मिलती हूँ आप लोगों के साथ नई कोई वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।